जैसा कि लास्ट एपिसोड में देखा था कि वुजी ने क्विंगजी को लहरों के कॉन्टेस्ट के लिए मना कर दिया था, क्योंकि क्विंगजी रंगबाजी दिखाती थी कि उसकी बॉडी में डीमन की शक्तियां हैं, अगर उसे गुस्सा आया तो ये दुनिया तबाह हो जाएगी। कायदे का एक अटैक तक तो हुआ नहीं, बीसी सौ होती है, अच्छा हुआ हटा दिया। <laughs> हेलो गाइस, वेलकम आप सभी का RealFeel Explains चैनल में। आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो देखने के साथ प्लीज एक सब्सक्राइब लाइक जरूर करें, क्योंकि मेरा न्यू चैनल है, इसी मंथ स्टार्ट किया है, तो प्लीज सभी सपोर्ट करें। और मेरे एक्सप्लेन में कुछ इंप्रूव करना है तो वो भी कमेंट में बताएं, मैं सही करने की पूरी कोशिश करूंगा। और ये भी बताएं कि मेरी वीडियो को आप सब किस टाइम पे देखना पसंद करेंगे, तो मैं उसी टाइम पे वीडियो अपलोड करूंगा। और जिसके पास वीडियो नहीं पहुंच रही हूं तो प्लीज वो प्लेलिस्ट से जाकर देख सकता है। Thank you so much for supporting me. अब देखते हैं आगे। क्विंगजी कहती है नहीं वो काउंट नहीं है। फिर मुंह फुला के कहती है मुझे चिंता थी कि मेरी बॉडी के अंदर जो डीमन की पावर है उससे आपको ज्यादा चोट लग जाएगी, इस कारण मैंने अपनी पूरी पावर से अटैक नहीं किया था, वरना मैं विन हो जाती इस मैच में। चलो इस बार फिर लड़ते हैं, मैं इस बार दिखाऊंगी पावर किसे कहते हैं। जियाओकिंग कहती है क्विंगजी आप ऐसा नहीं कर सकती हैं, अगर आप लड़ाई हार गई हो तो आपको ये मानना होगा कि आप शर्त हार गई हैं। फिर कहती है ये सही बात नहीं है सेविका चू। सॉरी गाइस, लास्ट टाइम मैंने क्विंगशी को प्रबंधक कह दिया था। क्विंगशी गुस्से में कहती है कौन है वो, किसने कहा, मैंने तो कभी नहीं बोला था कि लड़ाई पे कोई शर्त लगाई है। क्विंगशी कहती है वुजिन ये सब तुमने जानबूझकर ऐसा किया कि मैं लड़ाई में हार गई तो मैं लहरों के कॉन्टेस्ट से बाहर हो जाऊं, क्या कुछ ऐसा है? वुजिन कहता है तुम ज्यादा परेशान ना हो सिस्टर क्विंजी। दोस्तों मुझे जापानीज मांगा में ये नहीं समझ में आता है कि सगी बहन हो या गर्लफ्रेंड हो, दोनों को ये सिस्टर क्यों कहते हैं। फिर वुजिन कहता है मैं भी ये नहीं चाहता हूँ कि आप लहरों के कॉन्टेस्ट में शामिल हो। क्विंजी कहती है ओह वुजिन तुम? वुजिन कहता है लेकिन मेरे पास आपके लिए बहुत जरूरी काम है जिसको मैं बता रहा हूँ आपको। क्यूलिंग सेट आपको संभालने के लिए दे रहा हूँ, इसे अच्छे से और बढ़ाना आपके हाथों में है। क्विंजी कहती है हम्म मैं? वुजिन कहता है हाँ तुम ही। वुजिन बोलता है क्विंजी ना केवल बैटल फील्ड में बैटल होता है बल्कि यहाँ नॉर्मल लाइफ में बैटल होता है। योशाओ सेक्ट के जो लोग होते हैं वो सब बैटल फील्ड के बाहर ही धोखा देते हैं। ये हम सब के लिए बहुत खतरनाक है जो भी इस कॉन्टेस्ट में हिस्सा लेंगे, इसलिए मुझे ऐसा कोई भरोसेमंद कोई चाहिए यहाँ से हम पर नजर रख सके और सेक्ट को प्रोटेक्ट करे। वुजिन उसका हाथ पकड़ के कहता है तो इसलिए क्विंगजी मैं आपको कह रहा हूँ। क्विंगजी कहती है हाँ। फिर वुजिन कहता है इसलिए मैं बस आपके ऊपर ही भरोसा करता हूँ और साथ ही आपके पास दस हजार डीमन की पावर है, तभी मुझे पूरा भरोसा है कि आप दूसरे सेक्ट को और अपने सेक्ट को संभाल सकती हैं। क्विंगजी शॉक्ड होकर कहती लेकिन मैं? वुजिन जोर से कहता है क्विंगजी। क्विंगजी कहती है हाँ, साथ ही एक घूसा मार देती है। वुजिन पीछे हट के कहता है हम क्यूलिंग सेक्ट के लिए अपना दिल देते हैं। क्विंगजी भी कहती है हाँ मैं भी। दोस्तों शायद ये नारा होगा लाइक हम क्रांति लिख देंगे जैसा। सिस्टम सड़ा हुआ फेस बनाकर कहती है ये सब क्या बकवास है। वुजिन एक हल्की सी स्माइल देता है क्योंकि क्विंगजी को उसने समझा लिया होता है, क्योंकि वुजिन ने पहले ही बताया होता है कि क्विंगजी बहुत बचकानी है, वो किसी की नहीं सुनती है, तभी ये सब ड्रामा किया था। सीन चेंज होता है, वुजिन स्क्रॉल देकर कहता है सीनियर हाउलियन मैंने सोच लिया है कि क्विलिंग सेक्ट से कौन भाग ले रहा है, इसमें नामों की लिस्ट है। <laughs> अब मुझे आगे अपना काम संभालने की इजाजत दें, आपके आगे बढ़ने पर मेरी तरफ से शुभकामनाएं और मैं आशा करूंगा कि आप जीतें। वुजिन कहता है आपकी शुभकामनाओं के लिए thank you. Next scene में बड़ा सा ढोल बस धम धम धम, कोई अपना ऑरा बाहर निकालता और कहता है लहरों के कॉन्टेस्ट में इतना इंतजार करने के लिए धन्यवाद। फिर वो हवा में उड़ जाता है और सब लोग चीयर करते हुए चिल्ला रहे होते हैं। जैकिंग सेक्ट का फ्लैग लिए कहती है ओहो हम चैंपियन होंगे, हम चैंपियन होंगे। वुजी ने सुनकर शॉक्ड होते हुए कहता है जैकिंग ऐसे मत कहो। इतने में सिस्टम कहती है हे कॉन्टेस्ट जल्दी स्टार्ट होगा जिसमें तुम लोग का नाम नहीं है, इसलिए मेरी तरह करना बंद करो। वुजिन फिर शॉक्ड होकर कहता है हम्म। सिस्टम कहती है परेशान मत हो, हम लोग यहाँ पर बहुत ताकतवर हैं। फिर कहती है मेरी नजर सिर्फ आप पर रहेगी चाहे आप कहीं पर भी रहो। वुजिन चिढ़कर कहता है इसका कुछ नहीं हो सकता, ये छोटी बच्ची है क्या? इतने में कोई कहता है देखो वहां पर वो स्टार क्या है। तभी वहां पर फर्स्ट राउंड का डायमेंशन पोर्टल खुलता है, जहां पे सभी को जिंदा रहने की कोशिश करना होता है। जो एल्डर पहले दिखाए गए थे उनका नाम बताते हैं, हाउलियन किंग फैंग होता है। वो कहते हैं आप सभी को इस जगह पर आपके सेक्ट के तीन मेंबर के साथ भेजा जाएगा, जिसमें हर सेक्ट अलग स्थान पर उतरेगा। तुम लोगों को सात दिन तक जिंदा रहना होगा। जाओकिंग कहती है वुजिन देखो ऊपर पोर्टल में ये क्या है? उसमें से फ्लाइंग बोट जैसा कुछ होता है जो नीचे आ रहे होते हैं। तो गाइज ये एपिसोड यहीं खत्म होता है। लहरों का कॉन्टेस्ट स्टार्ट हो चुका है और रियल स्टोरी अब यहाँ से एक्शन वाली होगी स्टार्ट। अब देखते हैं नेक्स्ट एपिसोड में कैरेक्टर जो आने वाले हैं वो कौन है। बस ये बता सकता हूँ कि मस्त है। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो thank you guys, and channel को सब्सक्राइब लाइक कर लीजिए और मुझे कमेंट करके जरूर बताओ वीडियो कैसी लगी, मैं इसमें और क्या इंप्रूव करूँ। Thank you so much for watching my video, love you all.